सर्दी के मौसम में हर किसी का कुछ ना कुछ गर्मा गर्म चटपटा टेस्टी खाने का मन करता ही रहता है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ सूजी और आलू का बहुत ही टेस्टी चटपटा मज़ेदार सा नाश्ता। यहाँ पर मैंने ली है एक कप सूजी। सूजी मैंने बारीक वाली ली है और सूजी को एक बोल में डाल दिया है। एक चौथाई कप इसमें डाल दिया है दही और अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक। साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़े से धनिया पत्ते और बस सभी चीज़ों को इसमें मिक्स कर लेंगे पहले। पहले आप इसमें दही को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद ही आप इसमें पानी डालेंगे। तो दही मिक्स हो चुका है, अब हम इसमें पानी डाल रहे हैं। तो पानी एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि जो बैटर है वो हमें बहुत पतला नहीं बनाना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। अगर ये बैटर बनाने के लिए आपके पास बारीक सूजी ना हो तो नॉर्मल सूजी को मिक्सी के जार में डालकर थोड़ा सा ग्राइंड कर लेना और फिर उस सूजी का इस्तेमाल आप बैटर बनाने के लिए करना। तो यहाँ पर इस तरह की कंसिस्टेंसी का बैटर आपको बनाना है। बैटर तैयार है, बस अब आपको इसे कवर कर देना है और 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखना है। अब यहाँ गैस पर मैंने एक पैन रख दिया है और इसमें मैंने दो चम्मच डाल दिया है तेल। जब तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें आप डाल देंगे आधा चम्मच ज़ीरा, इसमें आप डाल देंगे यहाँ आधा चम्मच राई, साथ ही आप इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग। गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम पर इन्हें आपको भून लेना है। जीरा और राई को अच्छे से तड़कने देना है। अब आप इसमें डाल दें एक प्याज। तो मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके इसमें डाल दिया है। इसे मीडियम फ्लेम पर आप थोड़ा सा भून लेंगे। तो हमने प्याज को लगातार चलाते हुए भून लिया है। प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। साथ ही यहाँ पर डालेंगे कुछ मसाले। तो एक चौथाई चम्मच डाल दिया है हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डाल रहे हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है, इससे अच्छा कलर आता है। आधा चम्मच डाल दिया है धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच मैंने डाल दिया है गरम मसाला। साथ ही इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक और यहाँ जा रहा है इसमें आधा चम्मच दरदरा पिसा हुआ सौंफ। सभी मसालों को बहुत अच्छे से आपको कर लेना है मिक्स और मसालों को थोड़ा सा भून लेना है। लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से मसालों को भून लेंगे ताकि से जो स्टफिंग तैयार होगी ना उसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, इसमें डालने हैं आलू। तो मैंने तीन बड़े साइज़ के आलू को उबाल कर छील कर मैश करके लिया है। तो ये इसमें आलू डाल दिए। अच्छी तरीके से मसाले में आलू को मिक्स करना है और इस तरीके से आलू को दबाते जाना है ताकि से कोई भी मोटा टुकड़ा हो ना आलू का, तो वो भी अच्छे से मैश हो जाए। तो आलू को ऐसे आपको तैयार करना है। तो एक बहुत ही बढ़िया सा आलू का मसाला आपका ये रेडी हो जाएगा। और अब इस मसाले को आपको कम से कम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर बहुत अच्छे से कुक करना है ताकि से आलू का मॉइस्चर थोड़ा कम हो जाए। अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ हरे धनिए की खट्टी चटनी। एक चौथाई कप ये चटनी डाल दी है। हरा धनिया, थोड़े से पुदीने पत्ते, दो हरी मिर्च और थोड़ा इमली डालकर और कुछ मसाले डालकर ये मैंने चटनी बनाई थी जो मैंने इसमें डाल दी है।
अगर आपके पास इमली ना हो तो इस चटनी को बनाने के लिए इमली की जगह नींबू के रस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। चटनी को अच्छी तरह इसमें मिक्स कर दिया है। अब इसमें डाल दिया है आधा चम्मच चाट मसाला और थोड़ा सा हरा धनिया। इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है और दो तीन मिनट तक इसे और कुक करना है मीडियम फ्लेम पर, ताकि से आलू के इस मसाले में मॉइस्चर थोड़ा कम हो जाए। कलर देखिए कितना बढ़िया आ चुका है। बस अब आप गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और अलग बर्तन में निकाल कर इसे ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर ये आलू का मसाला हो चुका है ठंडा। तो इसमें से मैंने ये देखिए थोड़ा सा ये आलू का मसाला लिया है हाथों में और इस तरह गोल गोल टिक्की बनाकर आपको तैयार करनी है। तो टिक्की का जो साइज़ है ना वो आपको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है। तो ये देखिए इस तरीके की टिक्कियाँ आपको बनाकर तैयार कर लेनी है। तो मैंने सारी आलू की टिक्कियाँ तैयार कर ली। अब यहाँ पर जो हमने सूजी का बैटर बना के रखा था उसे चेक कर लेते हैं। देखिए सूजी अच्छे से फूल गई है, सूजी ने काफ़ी सारा पानी सोख लिया है, बैटर ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। तो थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर दिया और जो सूजी का बैटर है अब तैयार है। लेकिन जो नाश्ता बने एकदम फ्लफ़ी बने, बहुत अच्छा फूले, तो इसके लिए मैं इसमें एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डाल रही हूँ, यानी कि खाने वाला सोडा जिसे मीठा सोडा बोलते हैं ना, वही। अच्छे से इसे मिक्स कर देना है। ये देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी आपको ऐसी रखनी है। अब जो हमने चटनी वाले आलू की जो टिक्की तैयार की है उसे हम इस बैटर के अंदर डालेंगे और ऐसे बैटर से कोट कर लेंगे इसे। गाढ़ा बैटर होगा तभी ये अच्छे से कोट हो पाएगी, तो बैटर को थोड़ा सा गाढ़ा ही रखें और बस इस तरीके से इसे स्पून में उठाएँगे और अब हम इसे गर्म तेल में डालेंगे। तो ऑयल को मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखना है और इस तरीके से ये टिक्की इसमें डालनी है। अगर ऊपर से आपको लगता है कहीं से ये ग्रीन ग्रीन दिखाई दे रही है, बैटर नहीं लगा है, तो वहाँ थोड़ा सा बैटर स्पून से लेकर आप लगा सकते हैं। अब ये मैंने दूसरा पीस भी इसके अंदर डाल दिया है। अब आप इसे एक मिनट के लिए एक तरफ से सिकने दें, उसके बाद आप इन्हें पलट दें। आप चाहें तो इनके ऊपर इस तरीके से गरम-गरम ऑयल भी डाल सकते हैं ताकि से ये नीचे और ऊपर से दोनों तरफ से अच्छी तरह सिक कर तैयार हो। तो यहाँ पर हमने दोनों पीसेस को पलट दिया है और अलट पलट कर इन्हें अच्छे से आपको फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर साइड में जगह बनाकर और पीसेस भी इसमें इसी तरह डाल सकते हैं और सभी को अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पर अलट पलट कर आपको कर लेना है फ्राई। बहुत ही बढ़िया फूला फूला नाश्ता तैयार हो रहा है और ये जो नाश्ता है ना खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही मज़ेदार सी Recipe है, एकदम यूनिक नाश्ता है। इसे आप कभी भी आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। चटपटा टेस्टी मज़ेदार सा नाश्ता है जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आता है। तो अलट पलट कर इसे फ्राई कर लेंगे। कलर देखिए क्या शानदार कलर आ रहा है ना। तो इसी तरीके से आपको गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई कर लेना है। तो मैंने यहाँ इन्हें शैलो फ्राई किया है, आप भी शैलो फ्राई कीजिएगा, डीप फ्राई करने की इसे ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पर नाश्ता तैयार है, तो इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह सारे पीसेस बनाकर आपको तैयार कर लेने हैं।
ये नाश्ता बाहर से बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा है और अंदर से सॉफ्ट है क्योंकि अंदर आलू की स्टफिंग भरी हुई है। बहुत ही मज़ेदार सा टेस्टी नाश्ता है।
आप भी इसे ज़रूर बनाएं। Recipe पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करें। फेसबुक पेज को फॉलो करना आप बिल्कुल ना भूलें।